रोहित क्या कर रहा है, खरीदता है कुछ आइटम्स, ठीक है, 25% डिस्काउंट पर, जो कि डिस्काउंट जो कहाँ किस पर लग रहा है, मार्क्ड प्राइस पर डिस्काउंट पाया है 25% और वो आइटम खरीदता है। अब क्या कर रहा है कि रोहित क्या करता है कि जब खरीदने के बाद सेल्स it, और उसे बेच देता है for rupees six hundred sixty, making a profit of ten percent, और उसको फायदा हो जाता है कितना, टेन परसेंट का। What is the marked price of the item, तो एमपी कितना है उस आइटम का, मार्क्ड प्राइस कितना है। देखिए यहाँ पे जो फ्लो चार्ट बनेगा वो ऐसा बनेगा कि पहले पहले यहाँ पर एमपी दिया हुआ है उस आइटम का, और एमपी जो है नहीं, सॉरी नहीं दिया हुआ है, मतलब कि एमपी मान लीजिए है, और यहाँ पे है डिस्काउंट, यहाँ पे अब इस पे डिस्काउंट दिया गया, डिस्काउंट परसेंट कितना दिया गया, ट्वेंटी फाइव परसेंट का। ट्वेंटी फाइव परसेंट का डिस्काउंट देने के बाद ये क्या बनेगा, एसपी बनेगा, सेलिंग प्राइस। किसका सेलिंग प्राइस, उस आइटम का सेलिंग प्राइस। लेकिन जो सेलिंग प्राइस आएगा ये रोहित को मिल रहा है ना, तो रोहित के लिए ये सीपी का काम करेगा। तो ये जो एसपी मिलेगा वह इक्वल होगा CP of item for Rohit, for Rohit. तो ये जो सीपी मिलेगा, मतलब ये एसपी मिलेगा, उसी को सीपी मानेंगे रोहित के लिए। अब वो रोहित क्या करेगा, इसको बेच देता है कितने में, 666 में, सॉरी 660 रुपीज़ में। तो ये जो 660 रुपीज़ है ये आपका एसपी है, ठीक है, और ये सीपी हो गया यहाँ पर जो मिलेगा डिस्काउंट देने के बाद। तो अब पूछ रहा है कि ये एमपी कितना होगा, what will be the MP. तो ये आपका फ्लो चार्ट है। तो पहले पहले क्या करेंगे हम यहाँ पर, हाँ एक और बात दिया है, Profit कितना यहाँ पे हो रहा है, टेन परसेंट का, टेन परसेंट यहाँ पे क्या हो रहा है, गेन हो रहा है, gain equal to ten percent. तो हमें पहले पहले मान लेना है कि एमपी मान लीजिए कि एक्स रुपीज है, ठीक है, सॉल्यूशन। तो पहले मान लीजिए कि मार्केट प्राइस क्या है, X rupees. Let the marked price of the item be X rupees, ठीक है। तो एक्स रुपीज मान लीजिए इसका प्राइस है। अब यहाँ पर डिस्काउंट देने के बाद, मतलब कि एक्स में से 25% घटाने के बाद एसपी निकल जाएगा। तो हम ये एसपी निकाल लेंगे पहले। तो सो यहाँ पर निकालेंगे क्या, एसपी। एसपी क्या है, एसपी ऑफ द आइटम, मतलब आइटम को कितने में बेचा गया और जितने में बेचा जाएगा वही इक्वल होगा रोहित के लिए सीपी, कॉस्ट प्राइस, क्योंकि रोहित को रोहित को ही तो बेचा जा रहा है और रोहित ही खरीद रहा है, तो रोहित खरीद रहा है तो उसके लिए वो क्या होगा, कॉस्ट प्राइस होगा। तो एसपी ऑफ द आइटम वो इक्वल पहले निकाल लेते हैं, ये इक्वल होगा MP into hundred minus discount percent अपान हंड्रेड। तो एमपी आपका कितना है, हमने माना है एक्स रुपीज, तो एक्स इंटू हंड्रेड माइनस ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव अपान हंड्रेड, तो यहाँ मिल जाएगा एक्स इंटू ये हो जाएगा सेवेंटी फाइव अपान हंड्रेड, तो ट्वेंटी फाइव थ्री जा seventy five and twenty five four जा हंड्रेड, तो ये फाइनली मिल जाएगा हमें थ्री एक्स अपान फोर, ठीक है, रुपीज़। तो ये हो गया SP of the item, selling price, ठीक है। अब हम निकाल यहाँ पे समझ चुके हैं कि जो एसपी ऑफ द आइटम है वही है CP of the item for Rohit, ठीक है। तो here here SP of the item is equal to CP of the item for Rohit, ठीक है। रोहित के लिए तो ये सीपी का काम करेगा, जो ही जो भी यहाँ सेलिंग प्राइस निकाले हैं, मीन्स सीपी हो गया इसका रोहित का कितना, थ्री एक्स अपान फोर इतना रुपीज, ये हो गया सीपी रोहित के लिए। और सीपी यदि इतना है और गेन परसेंट आपका यहाँ मिल गया है और गेन परसेंट भी दे दिया है कि गेन परसेंट जो है कितना हो रहा है, टेन परसेंट का गेन परसेंट हो रहा है। सिंस यहाँ पे सिंस गेन परसेंट कितना दिया है, टेन परसेंट, तो बताना है कि और यहाँ पर एसपी भी कितना है, सिक्स हंड्रेड सिक्सटी रुपीज, तो गेन परसेंट टेन परसेंट है, तो इसका मतलब इट इंप्लाइज यहाँ पर लगा सकते हैं कि गेन परसेंट इक्वल टू, जो फार्मूला होता है गेन परसेंट का क्या होता है, फार्मूला होता है इसका ये कि एसपी में से हम सीपी माइनस करते हैं और अपान कर लेते हैं सीपी इंटू हंड्रेड, यही होता है फार्मूला ना। तो गेन परसेंट आपका दिया हुआ टेन परसेंट, तो यहाँ पर लगा लेंगे ten equal to SP minus CP. SP कितना है, देखिए एसपी यहाँ पर दिया हुआ है आपको, क्वेश्चन में ही दिया हुआ है यहाँ पर कि यहाँ पर एसपी इतना में सेल कर रहा है रोहित, जो है रोहित ही सेल्स, मतलब कि रोहित सेल्स सिक्स हंड्रेड सिक्सटी रुपीज में, तो एसपी आपका हो गया सिक्स हंड्रेड सिक्सटी माइनस करेंगे सीपी, सीपी कितना है, सीपी हमने निकाला अभी यहाँ पर, यही है सीपी आपका, तो ये हो जाएगा three x upon four whole upon CP आपका नीचे लिखना है, मतलब कि यही लिखना है थ्री एक्स अपान फोर। अब ये पूरा इंटू कर देंगे हंड्रेड। अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पे मल्टीप्लाई कर लेते हैं इस पूरे से इधर, क्योंकि ये नीचे पूरा डिनोमिनेटर में है, तो हमारा हो जाएगा क्या, टेन मल्टीप्लाइड बाई ये मिल जाएगा three x upon four equal to, यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं तो यहाँ अपान वन करके एलसीएम ले लेंगे, यहाँ मिलेगा फोर एलसीएम, वन फोर जा फोर, फोर से मल्टीप्लाई कर लेंगे, फोर जीरो जा जीरो, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर का फोर एंड फोर सिक्स जा twenty four and twenty four and two twenty six, इतना मिल जाएगा। माइनस फोर से करेंगे तो वन मिलेगा, वन थ्री एक्स मिल जाएगा यहाँ पे।
फाइनली इतना आ जाएगा, इतना इंटू हंड्रेड। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए दोनों तरफ जो है डिनोमिनेटर में नीचे नीचे देखिए ध्यान से, फोर है और फोर है, कैंसिल आउट हो सकता है। और न्यूमरेटर में भी देखिए टेन यहाँ मल्टीप्लाई किया गया है, यहाँ पर हंड्रेड किया गया है, तो एक जीरो यहाँ से कैंसिल कर सकते हैं एक जीरो से, तो ये और थोड़ा सिंपल हो जाएगा, इसलिए मैंने यहाँ पे फट से यहाँ पे कर लिया। <laughs> ओके, फट से कर लिया, राइट, <laughs> मतलब कि जल्दी कर लिया, फास्ट कर लिया, ठीक है। तो थ्री एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, थ्री एक्स इक्वल हो जाएगा, यहाँ पर बचेगा आपको two thousand six hundred four. देखिए यहाँ पर टेन बचा हुआ है, टेन से मल्टीप्लाई कर लीजिए यहाँ पर, तो ब्रेड खोलेंगे तो देखिए टेन से मल्टीप्लाई करेंगे यदि इसमें, इस टेन से करिए मल्टीप्लाई पहले इसमें, तो मिलेगा आपको two six four double zero minus यहाँ मिल जाएगा थर्टी एक्स, ठीक है। अब यहाँ थर्टी एक्स को इधर लाएंगे तो ये थर्टी थ्री एक्स हो जाएगा, ये हो जाएगा two six four double zero. अब यहाँ पे आप एक्स की वैल्यू जो है निकाल सकते हैं, ये हो जाएगा two six four double zero whole upon thirty three. तो यहाँ पर इलेवन से कैंसिल आउट हो जाएगा, है ना, तो इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री, यहाँ पे हो जाएगा इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, फोर बचा फोर्टी फोर, इलेवन फोर जा फोर्टी फोर, और दो जीरो बचे हुए हैं यहाँ पे, थ्री वन जा थ्री और थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, मतलब मिल जाएगा एट हंड्रेड। देखिए जीरो बचा हुआ ना यहाँ पे, एट हंड्रेड, तो एट हंड्रेड रुपीज़ आपका आ गया। एक्स क्या था, एक्स हमने माना था शुरू में ही मार्क्ड प्राइस, और वही पूछा भी है what is the what is the marked price of the item. तो हमने निकाल लिया एक्स बराबर हंड्रेड, तो यहाँ लिख सकते हैं यहाँ पर कि hence hence the marked price of the item equal to eight hundred rupees.